सबी को नमशकार अम्मा भगवान शन्न, श्री कलकी गुरुकुल में आप सबी का स्वागत है। अभी हम श्री कलकी के दिव्य उपस्तिती को बुलाते हुए परार्थना करेंगे। शिष्ट जनावन दुष्ट हरा, खगतुर गोतम वाहनते, कलकी रूप परिपालयमा, भक्तम ते परिपालयमा, शिष्ट जनावन दुष्ट हरा, खगतुर गोतम वाहनते, कलकी रूप परिपालयमा, भक्तम ते परिपालयमा, शिष्ट जनावन दुष्ट हरा, खगतुर गोतम वाहनते, कलकी रूप परिपालयमा, भक्तम ते परिपालयमा, धीरे से आखे खोलिए, आज हम धर्मा 46 वीडियो में श्री अम्मा भग्वान के टीचिंग्स को गहराई से देखेंगे, हर दिन सारे विश्व में श्री कलकी के द्वारा कही सारे चमतकार घट रहे हैं, चमतकार प्राकृतिक सिध्धानत का विरुद्धाचरन नहीं करते, वो उच्छ सिध्धानतों के अन्याई होते हैं, चमतकार के उद्धेश है आपके मन के चंगूल से आपको मुक्त करना, यहाँ पर श्री मूर्ती में कैसे गोल्डन बॉल भगवान के उपर प्रत्यक्ष हुआ देखे, श्री भगवान जी के दिव्य संदेश को सुनेंगे, श्री भगवान जी के दिव्य संदेश को सुनेंगे, तर क्राऊ llamका झाहुका, grindasini और यहाँ जाव ciąाठी हिए ने επावका, अजी की लिए ने भगवान, को बेस्ट सोस्ता है कि जसका मैंस तर रे लुट कि थीई च्रह लाइ रुद मीश दो बीस जिए लुट आस पाने लुट भ्तम को लगड होथाक तर सू तरीज मीश मीश रगड हो। तरीज जसी जट रे लुट को म से लुट पानि पानिव। आस चानी एफ fell арाय इस युट को had you told me to do it immediately I would have done that so this happens with all my devotees also some of my devotees get their prayers answered immediately but they are very demanding, their approach is very different other thing oh Bhagwan can't do this maybe he needs more time and it gets delayed so what i am trying to convey is please design a better God For us it's a living experience, when we train people here that are designing God then in a very systematic way it is done अनुवाद सुनिए इस दुनिया में जितने लोग जितने संख्या में हैं उतने सारे मुक्ति के स्थिती हैं उतने सारे इश्वर के अनुभूती हैं बुद्ध धर्म में आप एक प्रकार के मुक्ति के बारे में व्याख्या सुनेंगे जबकि इसाई धर्म में और एक प्रका के वानी सुनेंगे और किसी के धर्म में बोल सकते हैं कि यही एक मात्र भगवान है यही एक मात्र भगवान की अनुभूती हो सकता है तो हम कह रहे हैं इस दुनिया में जितने सारे लोग हैं उतने सारे इश्वर के अनुभूती हो सकते हैं क्यूंकि आप भी सृष्टी करता ह आप भी एक designer है अपने मुक्ति को आप खुद ही सृष्टी करते हैं आपके ईश्वर को आप खुद ही सृष्टी करते हैं मौलिक रूप से दोनों अनुभुती अलग है हम ईश्वर को मना नहीं करते किन्तु आपको यही बताया जा रहा है इश्वर आपके साथ वही व्यभार करेंगे जो आप उनके साथ करेंगे आप इश्वर की रचना कर रहे हैं इसी लिए नामदेव के कहानी है नामदेव के नाम के एक भक्त रहा करते थे भारत में उस जमाने में मुसलिम के शासन चल रहा था एक सुल्तान ने गाई के सिर को काट दिया क्योंकि हिंदूओं के लिए गाई पवित्र था और उन्होंने कहा या तो तुम इस गाई को जीवित करू नहीं तो तुमको भी धड़ से अलग किया जाएगा नामदेव ने सुल्तान से कहा मुझे तीन दिन की महलत दीजिए प्रार्थना किया कृप्या करके तीन दिन में इस गाई को जीवित कर दीजिए तीन दिन के बाद जब इश्वर प्रत्यक्ष होकर गाई को जिन्दा किया सुल्तान आके प्रसन्न हो गए उन्होंने कहा सच में आप बहुत बड़े भक्त हो आपको किसी भी प्रकार के एक शती हमसे नहीं होगा तब नामदेव ने श्री कृष्ण भगवान से कहा कि आपने इतना विलम क्यों किया तीन दिन के बाद आप आए तीन दिन आपके लिए हमने कितना प्रतिक्षा किया तब कृष्ण भगवान जी ने कहा वो मेरे दोस्त तुम ने ही तो कहा तीन दिन का महलत दीजिए अगर तुम कहते तुरंथ मेरे भगवान आके करेंगे तो मैं तुरंथ ही आके करता तो यह चीज हमारे भक्तों के साथ भी होता है कुछ भक्तों के प्रार्थनाए तुरंथ पोन होते हैं क्योंकि वो बहुत जिद करके मांगते हैं, उनका मांगने की तरीका अलग है, जबकि कुछ और के लिए लगता है कि भगवान ये नहीं कर सकते हैं, इसे करने के लिए थोड़ा जादा समय की जरुरत है, इसलिए शायद उनके लिए विलंब होता है, तो आपको हम यही कहना चाहते हैं कि आप अपने तरफ से अपने ईश्वर को रचना कीजिए, हमारे लिए ईश्वर एक जीता जाकता अनुभूती है, हम कई सारे लोगों को सिखाते हैं इश्वर की रचना किस तरह करना चाहिए, जब आप systematically वैसे करेंगे, तो आप एक शक्तिशाली ईश्वर को अनुभव करेंगे, मुक्ती पाने के व्यक्ती कैसे जीवन जीते हैं, चले अभी हम सुनेंगे, जीवन मुक्ता सुनते हैं, मुक्ती ना पाने के अवस्था में व्यक्ती प्रतिक्रिया देते हैं, सामने वाले व्यक्ती जो कुछ भी बात करने दीजिये, हम उनको कितना सुनते हैं, ये हमारे चैतन स्थर के उपर भी निर्भर करता है, जीवन मुक्ती प्राप किये हुए, एक लड़की अपने अनुभूती को इस तरह बता रहा है, मैं हर दिन जो भी काम करती हूँ, हर कारी को, हर इंट्रैक्शन को मैं बहुत इंजॉय कर रही हूँ, मेरे अंदर इतना आनन्द कहां से आ रहा है, एक दिन मैं बारिश होने वाला था, छट के उपर जाके कपड़े लेकर आई, तो मेरे बहन ने मुझे देखकर कहा, पागल हो गया हो क्या, इतना हसरे हो, तो मुझे कुछ भी नहीं लगा, अक्सर ऐसे बातचीत में मैं बहुत आहत होती हूँ, मगर इस बार मुझे कुछ भी नहीं लगा, मुझे मेरे बहन के वो बाते आनन्द दे रहे थे, बारिश का शब्द, प्रेशर कुकर का शब्द, घड़ी का, गाड़ी का, फोन का, हर शब्द वो सुन रहे हैं तो उनको आननदा रहा था और एक दिन उनके बेहन उनके उपर गुस्सा करते हुए पूछा, कि मेरे फाइल तुमने कहीं देखा क्या, कहीं रग दिया क्या, मुझे नहीं मिल रहा है तो उनके बाते सुनते हुए उनके बहन के भीतर के डर को उनको महसूस किया उनके जॉब के लिए वो फाइल कितना जरूरी है उनके बहन के बातों को सुनकर उनके भीतर कुछ भी नहीं लगा वो उनके कबर्ड में खोजने लगे और वही पर मिल गया पहले उनके घर में ऐसा कुछ होता था, दोनों की बीच में बहुत बहुत जगड़ा होता था अभी ऐसे कुछ भी उनके भीतर नहीं हो रहा है, वो अक्सर शांती स्थिती में रहते हैं मुक्ति पाई हुए व्यक्ति सुनते हैं मुक्ति ना पाने की अवस्था में व्यक्ति प्रतिक्रिया देते हैं ताइमलिस इंसाइट्स देखेंगे जहां पर सत्य निष्टता होता है वहां पर सद्गुन स्वाभाविक भाव से विक्सित होते हैं हम सभी हमारे मातापिता के द्वारा इस समाज के द्वारा इस कदर कंडीशन हो चुके हैं कि हम सभी दूसरों के सामने अपने आपको बहुती गुनवान और बहुती अच्छे सिध्धान्त मानने वाले अच्छे व्यक्ति के रूप में पेश करना चाहते हैं और इसी के कोशिश में लगे रहते हैं कि हम बहुत अच्छे लोग हैं हम दूसरों के सामने अच्छे महनती प्यारे निष्टा के साथ कमिट्मेंट के साथ जिम्मेदार होकर दया और सानभूती और प्रग्या और विवेक के साथ रहने वाले हैं ऐसे दिखाने के कोशिश में हम अकसर हम कौन हैं भूल जाते हैं हम कैसे हैं देखना हम बंद कर देते हैं सच क्या है दूसरों के सामने अच्छे होने की कोशिश में हम खुद के बारे में पूरी तरह से अग्यान हो गए अच्छाई को दिखाने की कोशिश में हमने हमारे सत्य के साथ नाता तोड़ दिया अगर हम हमारे सत्य के साथ संस्पर्श में रहेंगे तो हमारे भीतर अच्छे गुण, अच्छाई, सद गुण, स्वाभाविक रूप से विक्सित होंगे जब हम सत्यनिष्ट होते हैं हमारे जीवन में अनुग्रा बढ़ता है हमारे मस्तिश्क में एकशिफ्ट आता है आप अपने घर में काम करने वाले भाई के प्रती कंसंड नहीं है जब इस सच्चाई को आप जानते हैं उसके साथ संस्पर्श में आते हैं तो स्वाभाविक रूप से आपके भीतर एक सानुभूती आ सकता है आपके उपर अत्याचार करने वाले पती को शमा करना ही एक अच्छे महिला का एक अच्छे पत्नी का धर्म है करके उसे करने की बजाए आपके सच्चाई के साथ आपको रहना है जहां आपके भीतर उनके व्यवहार के कारण कितना आप हर्ट हुए हैं, आपके भीतर कितना गुसा और प्रतिशोद की भाव उनके प्रति आ रहा हैं, पहले उस सच्छाई को देखिए, तभी आप उनको क्षमा कर पाने की सक्षमता प्राप्त करेंगे. जब असल में हम अपने आप के बारे में अपने फेक बिजिनस के बारे में जहां हम दूसरों को दिखाते रहते हैं कि मैं कितना वेस्थ हूँ, मैं हमेशा काम पे रहता हूँ, मैं बहुत सारा काम करता हूँ, शायद बाहरी रूप से आप दूसरों के लिए ऐसा इमेज मेंट करना चाते हैं उसी इमेज को विश्वास करके बैठ गए तो आपका उन्नती नहीं हो सकता बाहर आप जैसे भी हैं अपने अंदर अपने सच्चाई को जहांक कर देखिए तब ही आप अपने जीवन में और भी जादा हासिल कर सकते हैं हमारे इंटिग्रिटी हमारे जीवन में हर काम को फोकस्ट रहके करने में मदद करता है इसलिए इंटिग्रिटी का अभ्यास कीजिए अगली टीचिंग को देखेंगे कुछ बनने के खेल में समस्याएं आपको बांद के रखते हैं जब तक हम इस जीवन को इस मन के साथ जीते रहेंगे हमारे जीवन में समस्याएं क्योंकि 90-95% हमारे जीवन के समस्याएं हमारे मन के स्रिष्टी हैं आखर ये मन समस्याएं स्रिष्टी क्यों कर रहा है क्योंकि ये मन हमेशा जिन्दा रहना चाहता है जब भी एक समस्या है तो उस समस्या से बाहर आने के चकर में आप हमेशा एक बिकमिंग मोड में रहते ह Becoming, मन के कई सारे तोर तरीके, कई सारे खेल में ये भी एक survival mode है जहां पर मानसिक प्रचिष्टा हम करते रहते हैं कुछ बन जाने की हम जहां हैं वहां से कहीं और चले जाने की मानसिक प्रचिष्टा को हम Becoming कहते हैं इसी Becoming के वज़े से हम अक्सर हमारे समस्याओं में इसकदर फसे रहते हैं कि हम अक्सर बोलते रहते हैं बस, जब मेरे problem solve हो जाएंगे न मुझे और कुछ नहीं चाहिए बेटी का शादी हो जाने तो, बस, बेटा जब पूरी तरह से settle हो जाएगा, बस लोन सब जब clear हो जाएंगे मुझे और कुछ नहीं चाहिए, क्या आपने इसे observe किया, आपकी एक समस्या समाधान हो जाने के बाद, क्या आप सही में relax हो रहे हैं, जीवन को enjoy कर रहे हैं जैसे आपने सोचा था, एक नए समस्या आकर आपके सामने खड़ा हो जाता है, क्योंक आपके रिष्टे में जो आप अनुभव करते हैं, वही आपके जीवन के अनुभूती हो जाती हैं, अगर कोई आकर आपसे पूछते हैं, कि आपका जीवन कैसा है, आप क्या कहेंगे, क्या आपको पता है, कि आपका उतर आपके जीवन के रिष्टों के अनुभूती के अगर आपका बेटा बेटी या पती पत्नी आपके मुश्किलों में भी आपका साथ निभा रहे हैं तो जरूर आप उत्तर देंगे, सब कुछ चल रहा है, सब कुछ हम बहुत जल्दी पार कर जाएंगे, अपने रिष्टों को परिक्षा कीजिए, उनके उपर कारे करते उसमें उन्नती लाइए, ताकि आपके जीवन का अनुभूती बहतर बने, आपका जीवन आपके लिए बहतर है या कड़वा है, ये आपके रिष्टों के अनुभूती के उपर निर्भर करता है, साधक पूछ रहे हैं, श्री भगवान उत्कृष्टता क्या है, श्री भग अजी चीज में उत्कृष्ट हो सकते हैं और वो है जो है उसके साथ रहना, चलिए, अभी हम जीवन के बारे में सिक्षा देखेंगे। Shri Bhagawan, can you please guide us on how to cultivate gratitude? झार्णेड के हैं कि दिए और जिए क्राणूब। अब्रहबूले अफिल प्र QianIT कान उब्ल्टूर काम्सराइब लिए व्टूर्टू्स फिर्दी कार एक है रग्योडूरे हैं। some farmer grew the cotton, some cha made it to this jibba. So we depend on everyone. So by ourselves, we are nothing, we are zeros. So if you keep thinking about it, you get awareness and then you have gratitude. And then suddenly you find the universe is responding differently. Simply help force it. आपके बिना हम कहां रहते? जीवन एक रिष्टा है. आपके पती संतान एवं रिष्टेदारों के प्रभाव से आपका स्रिष्टी हो रहा है. कोई एक गाई से दूद संग्र कर रहे हैं. करके आप आराम से सुबह के कॉफी पी रहे हैं. ऐसे देखा जाए तो पूरे विष्व में सभी आपको मदद कर रहे हैं. आपको आटो ड्राइवर, कार ड्राइवर के बगर आपका काम नहीं होगा. आपके घर के काम में हाथ बटाने वाली महिला के बिना आपका घर नहीं चल सकता. ऐसे आप दूसरों के उपर निर्भर करते हैं. यह एक आफरिकी सिध्धान्त उबंटू जिसका अर्थ है आपके वज़र से मैं हूँ. इसलिए दूसरों के प्रभाव से दूसरे हमें स्रिष्टी कर रहे हैं. यदि आप इसे देख पाते हैं तो कृतग्यता आपके भीतर अपने आप भर जाएगा. आप खुझ से क्या कर सकते हैं? खुझ भी नहीं. आप जिस कपड़ों को पहन रहे हैं उसे कौन बनाये हैं? कितने किसान कपास की खेती करते हैं? और कई सारे उसे तयार कर रहे हैं. हम खुझ भी नहीं हैं. केवल शून्य मात्र. यह विशय में यदि आप सोचते रहेंगे, आप सचेतन होंगे, आपके अंदर कृतग्यता भाव आएगा. उसके बाद अचानक से आप देखेंगे कि सारा विश्व अलग तरीके से संपादित हो रहा है. आपके उपर सायाता की वर्षा होने लगेग अवी हम श्री अम्मा भगवान के स्तिती को सुनेंगे. झालिए आपके उपर देखेंगे. आमरा एक्टा छोट्टु बिमाने कोड़े उर छिलाम। चारदीके क्रिशी जोमिते घेरा ग्रामगुलोर उपोर दिये आमरा उर छिलाम। भूमी बिभगतो एबं पधिक क्रितो छिलो। उपोर्थेके प्रितीविके रोंगीन गालीचार मतो देखते लाग छिलो। एटी एट्टी निरव जात्रा छिलो, एई जात्रा मोनेर दारा परिजालीतो छिलो ना, मोन सम्पूर्ण स्थीर छिलो, एई जात्रा एकोनो प्रस्थान बा आगमन छिलो ना, स्थीरोतार मोध्धे एक्टा गोती छिलो, एटी तकन छिलो जखन शेखाने मोनेर उपस्थिती छीलोना इसकी उपर ध्यान करेंगे कर दो प्लाइश आजिए भैश करेंगे दिया कि भीलोना इसकी उनाझ है और में आजया है कि आफेकी को जाएश हैं कि ही जएके कि दिएखान आएश प्लाइशपनी करेंगे। झाल झाल अभी हम चमतकार सुनेंगे आप सभी को नमस्ते आईए सुनते हैं श्रिकल्की का चमतकार पाकुत हूँगा अंगुल उडिशा से मैं प्रभाती प्रधान हूँ मेरे जीवन में घटित एक बहुत खुबसूरत चमतकार साज़ा कर रही हूँ 21 साल के विवाही जीवन के बाद भी मैं गर्बधारन नहीं कर सकी थी कई डॉक्टरों से परामर्श और इस तरह तरह की दुवायां सब नाकाम रही मेरा परिवार और मैं दोनों ही मेरे मा बनने की उमीद छोड़ चुके थे तब ही मुझे अनुक्रे प्रदाता श्विकल्की के बारे में पता चला 2014 में मैंने शुयमा भगवान के यूगल दर्शन में भाग लिया और संतान प्राप्टी की प्रातना की यदि मैं घर्बधारन करती हू तो उसके बाद नफ गरे हवन में भाग लेने का संकर्प भी लिया चमतकारी करूप से दर्शन के दो महीने बाद मैंने गर्भधारन किया और खुशी-खुशी नवग्रे हवन में भाग लिया और समय आने पर स्टार बालक को जनम दिया जहां जिकित सा विक्यान पुरी तरह नाकाम्याब हो गया था वहां तव्य अनुग्रे काम्याब रहा और हमारे जीवन और परिवार को आशिरवाद दिया हमारा जीवन परिपून हो गया मेरे जीवन में इतने महान चमतकार के लिए धन्यवाद देने के लिए मैं अपने आपको निशब्त पाती हूँ उनके चरण कमलों में सदा आभारी धन्यवाद चमतकारों को बाटने से चमतकार अधिक होंगे आखे बंद रखते हुए अभी आपने जो भी चमतकार सुना आज जो भी टीचिंग्स आपने सुने उसको मनन करें हुआ झाउ जो बंद वाटने से चमतकार अभी आवाद झाल झाल अभी हम प्रार्थना करेंगे आपके जीवन में कल की आपको यह टीचिंग्स रियालिटी बनाना है ऐसे प्रार्थना कीजिए झाल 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 इस भजन संकीर्तन में भाग लेते हुए कल की से निवेधन कीजिए कि वो आपके जीवन में चमतकार प्रदान करना है भगवाने अम्मा भगवाने सचिता नंदुडे भगवाने सचिता नंदुडे भगवाने सत्यलक वासुडे भगवाने भगवाने अम्मा भगवाने सचिता नंदुडे भगवाने सत्यलक वासुडे भगवाने स्चिता नंदुडे भगवाने सबीको नमुष्कार अम्मा भगवान शन्नम